हाँ जी, नमस्कार दोस्तों। तो जो सपना था कि ओबीजी का आपको सवा शेर सवा शेरनिया बनाना है, तो उस जो हमारा लक्ष्य है उनको पूरा करने के लिए मैंने अपना भरपूर प्रयास किया था। और उसी प्रयास में जैसा कि आपने जिस जिस तरीके से हमारे ऊपर विश्वास किया था, उस विश्वास पर खरा उतरने के लिए जो पढ़ाया वही आया, है ना। कि जैसे जो हमने क्लासेज के अंदर आपके साथ में अच्छे अच्छे से ट्रिक के साथ में जो डील किए थे, वही क्वेश्चन आपको NORCET 7 pre में मिले हैं। तो बिल्कुल जो पढ़ाया वही आया। और उसके संदर्भ में अगर हम देखें तो क्या क्या क्वेश्चन हमें देखने मिले थे उसको हम डील करते हैं। तो जब एक जो क्वेश्चन था बहुत ही अच्छे से हमने शुरुआत में इसको अच्छे से डील किया था कि किस प्रकार से एक क्वेश्चन था वेजाइनाइटिस के बारे में मैं आपको टॉपिक पढ़ा रहा था और मैंने स्पेशली वहां पर बोला था कि ये क्वेश्चन एक अल्टरनेट क्वेश्चन है जो आपको सरकारी नौकरी देता है। तो बिल्कुल याद करो उन लम्हों को जब हमने ये डील किए थे, जो हमने क्वेश्चन अच्छे से डील कर रखे थे वही क्वेश्चन आपको जो पढ़ाया वही आया, है ना। तो जैसा कि आपके सामने जो वेजाइनाइटिस का क्वेश्चन था और उस वेजाइनाइटिस के अंदर क्वेश्चन था अभी जो NORCET 7 pre में कि ग्रीनिश येलो वेजाइनल सिक्रेशन किस में देखने को मिलता है, तो उसमें जो हमारा ऑप्शन जाएगा वो जाएगा ट्राइकोमोनियासिस वेजाइनाइटिस। तो ये जो ट्राइकोमोनियासिस वेजाइनाइटिस था उसमें हमने अच्छे से पढ़ा था कि ये ट्राइकोमोनास वेजाइनालिस के कारण से देखने को मिलता है। तो ये जो ट्राइकोमोनास वेजाइनालिस कारण से होता है जो एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन होता है, और इसके अंदर स्पेशली या तो क्वेश्चन बनता है ग्रीनिश येलो का, या फिर बनता है मल्टीपल हेमरेजिक स्पॉट्स, या फिर स्ट्रॉबेरी अपीयरेंस ऑफ वेजाइन, ये किस में देखने को मिलता है। तो बिल्कुल जो हमारा सरकारी क्वेश्चन है आपके सामने, ये एक आपको सरकारी नौकरी देने के लिए आपके सामने प्रकट हुआ, बिल्कुल। और उसके साथ उसके साथ में एक ऐसा क्वेश्चन जिसको मैंने आपको बोला था कि इसको पढ़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होता है, तो बिल्कुल उनको हमने मुमकिन बनाया। और मुमकिन बनाने के लिए मैंने अच्छे से आपको ट्रिक बताया था कि circumvallate placenta, abnormality of placenta, जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट कि आपका वेलेट कैसा होना चाहिए, अरे आपका वेलेट ठीक होना चाहिए। इतना अच्छे से हमने बताया था कि आपका वेलेट ठीक होना चाहिए, मतलब अगर आपको सरकारी नौकरी लगनी है तो वेलेट ठीक होना चाहिए। तो उस वेलेट को ठीक बनाने के लिए हमने अच्छे से पढ़ा था कि सेंट्रली पार्ट जो है वो डिप्रेस्ड होता है और उसके साथ में जो फिब्रस फॉर्मेशन है वो ठीक हो जाता है। तो थिक फिब्रस रिंग का फॉर्मेशन होना, सेंट्रली पार्ट का डिप्रेस्ड होना, कौन सी अबनॉर्मलिटी में देखने को मिलता है, तो बिल्कुल ये जो हमारा लेटेस्ट क्वेश्चन था कि सर्कमवेलेट प्लासेंटा में देखने को मिलता है। तो जो पढ़ाया हमने वो आपके सामने क्वेश्चन लेकर आया, और उसके साथ में आपका जो विश्वास है, बिल्कुल मैं आपके विश्वास पर खरा उतरा हूं और उम्मीद है कि NORCET 7 मेंस एग्जाम में भी मैं आपके सामने खरा उतरूंगा, बिल्कुल। तो आ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि कोड कंप्रेशन, क्वेश्चन था कोड कंप्रेशन कौन से डेस्टिनेशन में देखने को मिलता है, तो बिल्कुल देखिएगा ये जो आ, मैं आपके सामने जो पैनल लेकर आया हूँ ये पूरा मेरे पढ़ाया हुआ स्पेशली हर बैच में जो मैं पढ़ाता हूँ वो पैनल आपके सामने दर्शाया गया है ना। मेरे पास में स्क्रीनशॉट आए थे बच्चों के, देखिए सर जो आपने पढ़ाया था एकदम हूबहू छपा है, है ना। तो बिल्कुल तो इसमें ये जो कॉर्ड कंप्रेशन है, कॉर्ड कंप्रेशन जिसका कारण क्या है, तो कॉर्ड कंप्रेशन के कारण बीच में उसका कारण होता है वेरिएबल डेसिलेशन। इसको मैंने इतना अच्छे से बताया था, व्हील चॉप आपको बिल्कुल नहीं भूलना है। अगर आपको याद है व्हील चॉप तो एग्जामिनर भी हो जाएगा चौक, है ना। तो बिल्कुल व्हील चॉप में हमने अच्छे से इसका ट्रिक बताया था। और जैसा कि आपके सामने ट्रिक था, वेरी वेरी इजी क्वेश्चन था, वेरिएबल डेसिलेशन। वेरिएबल डेसिलेशन का मतलब कॉर्ड कंप्रेशन। तो इसमें तो बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट आपका, और मेरे जो भी सवा से सवा से उनका बिल्कुल मेरे पास में मैसेजेज आ गए कि सर इतना अच्छा शानदार पेपर हुआ कि एक भी ओबीजी क्वेश्चन गलत नहीं गया, है ना। तो जो आपने पढ़ाया उसी में से हर क्वेश्चन से वो देखने को मिले थे। तो इसमें कॉर्ड कंप्रेशन, कॉर्ड कंप्रेशन में हमने इस डेसिलेशन को जब मैंने पढ़ाया तो यहीं पर एक पैनल मैंने पूरा बताया था व्हील चॉप के ऊपर ही कि आपको क्या क्या याद रखना है। तो उसमें मैंने बताया एक तो ये डेसिलेशन कौन सा होता है, उसका कारण क्या होता है, तीसरा उसका निवारण कैसे करना है। तो ये तीन चीजें हमने एक ही पैनल पर डील किया था। तो या तो क्वेश्चन जिसमें से स्पेशल, ये तो बहुत ईजी आ गया, इसमें इसने कारण आ, निवारण नहीं पूछा, ट्रीटमेंट नहीं पूछा, ओनली कॉर्ड कंप्रेशन किसमें देखने मिलता है, वेरिएबल डेसिलेशन देखने को मिलता है। तो इसी तरीके से ये जो हमारा क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन था जिसमें पेरिनियल टीयर, कि पेरिनियल टीयर जो है वो किस कौन सी डिग्री का पेरिनियल टीयर होता है। तो पेरिनियल टीयर जिसको हमने डील किया था एपिस्टोमी के अंदर कि एपिस्टोमी जो है उसमें second second degree perineal tear होता है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन था वो थोड़ा सा अलग था। क्वेश्चन था कि जिसमें एनाल स्फिंक्टर इन्वॉल्व नहीं होती, not involve not involve anal sphincter, ऐसा कौन सा पेरिनियल टीयर है जिसमें एनल स्फिंक्टर इन्वॉल्व नहीं हो रहा है। अरे ये बहुत ईजी हो गया, एनल स्फिंक्टर जब इन्वॉल्व नहीं हो रहा है मतलब इन्वॉल्व, अगर इन्वॉल्वमेंट हो जाता है एनल स्फिंक्टर, ये हमने अच्छे से पढ़ा था, एनल स्फिंक्टर का पार्शियली इन्वॉल्व होना किसमें आता है, थर्ड डिग्री में आता है। लेकिन क्वेश्चन था इन्वॉल्व नहीं होना, और जब इन्वॉल्व नहीं होगा तो कौन सा रहेगा, सेकंड डिग्री पेरिनियल टीयर। तो सेकंड डिग्री पेरिनियल टीयर उसका ऑप्शन है वो राइट रहा है। उसके बाद में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से, इसको हमने बहुत ही अच्छे से, जैसा कि मेरे को पता है कि यहाँ पर बिल्कुल हमारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, लेकिन आप पढ़े हो MD sir से, तो बिल्कुल MD sir आपके माथे पर पसीना नहीं आने देंगे। और उस माथे पर पसीना नहीं आने के पीछे कारण था डीपीस। हमने एक अच्छे से डील किया था कि मैं आ, मैंने यही बताया था कि यहाँ पर जो लियोपोल्ड होता है इसमें एक ही क्वेश्चन सबसे बड़ा देखने को मिलता है, वो आता है डिसेंट कहाँ होता है, डिसेंट कौन से पेल्विक ग्रिप से हमें पता चलता है। तो डिसेंट जो है वो सेकंड पेल्विक ग्रिप से पता चलता है, पावली की ग्रिप से पता चलता है, थर्ड लियोपोल्ड से पता चलता है। और ये एक ऐसा ग्रिप जिसमें हम सिंगल हैंड से परफॉर्म करते हैं, और वही क्वेश्चन यहाँ आपके सामने आ गया कि सिंगल हैंड से कौन सा परफॉर्मेंस है वो होता है। तो थर्ड लियोपोल्ड जो है वो एक ही हैंड से हम परफॉर्म करते हैं। तो यही सेम क्वेश्चन डीपीएस का जो हमारा ट्रिक है, बिल्कुल आपका जो विश्वास है और मेरे ट्रिक हैं, अगर आपने अच्छे से अगर आपने अच्छे से ओनली ट्रिक्स को ही पकड़ा पकड़ लेते तो बिल्कुल आपके ये जो सवा क्वेश्चन है ओबीजी के बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट सक्सेस, आपके सक्सेस रेट को बढ़ा देते। तो इसको हमने अच्छे से डील कर रखा है।
और उसके बाद में एक जो क्वेश्चन था स्टेशन के बारे में, और स्टेशन में पूछा गया था माइनस वन, और माइनस वन में हमने अच्छे से पढ़ रखा है कि इस्चियल स्पाइन पर जीरो होता है, माइनस का मतलब होता है अबो, तो अबो इस्चियल स्पाइन था। और यहाँ पर जो हमारे सवा शेर कुछ ऐसे हैं, ऐसे सवा शेरनियाँ हैं जिन्होंने ध्यान नहीं दिया और बाहर आकर कहा अरे एक सेंटीमीटर वाला एक का क्वेश्चन आया था, एक का क्वेश्चन आया, अरे एक इंच था कि एक सेंटीमीटर था, सॉरी ये तो हमने देखा ही नहीं। ऐसा भी मेरे पास मैसेज आए कि सर मैंने तो ये ध्यान नहीं दिया था, एक वाला मैंने आंसर जरूर दिया था, अबो इस्चियल स्पाइन वन सेंटीमीटर। अरे अबो इस्चियल स्पाइन वन सेंटीमीटर कौन सा, वन सेंटीमीटर या वन इंच वाला? तो कहा सर वन इंच वाला भी था क्या? बिल्कुल ऑप्शन में था, ठीक है। तो ये जो है वन सेंटीमीटर वाला वहां पर आंसर है वो जाएगा, one centimetre above ischial spine, बिल्कुल। तो ये एकदम डायरेक्टली पुटअप क्वेश्चन है। उसके अलावा एक क्वेश्चन आया था जिसमें था पिमरोई पोमरोई टेक्निक, और जिसमें हम क्या कहते हैं इसको नॉर्मली नॉर्मल हम क्या करेंगे कि जो फेलोपियन ट्यूब है उसको कट करके ऊपर की तरफ लूप बना देते हैं, और इसमें मेनली इसको हम पार्शियल साल्पिंजेक्टोमी के नाम से भी जानते हैं, इसको हम पार्शियल साल्पिंजेक्टोमी के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो पार्शियल साल्पिंजेक्टोमी है, इस पार्शियल साल्पिंजेक्टोमी में हमें ये ध्यान रखना है कि इसमें मेनली साल्पिंज जो है उसको हम रिमूव कर देते हैं, और साल्पिंज को रिमूव करना जिसको हम क्या कहते हैं पार्शियल साल्पिंजेक्टोमी। और ये जो पार्शियल साल्पिंजेक्टोमी इसमें जो नाम है इसको हम और क्या नाम जानते हैं, इसको हम पोमीरोई टेक्निक के नाम से जानते हैं। तो इसको हम पोमीरोई टेक्निक के नाम से जानते हैं। तो बिल्कुल ये जो क्वेश्चन है पोमीरोई टेक्निक। उसके अलावा ये तो कुछ कह रहे हैं सर रिगले फोर्सेप था, कुछ कह रहे हैं किलैंड फोर्सेप था। अब वो तो जो एग्जामिनर जो जिसने एग्जाम दिया है वो ही बता सकता है, क्योंकि मैं ये कंफर्म नहीं कर सकता कौन सा था। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूज वाला है ना कि कौन सा ऑप्शन में आया था। अगर ऐसा था जिसमें ये लॉक सिस्टम था और साथ में यहाँ पीछे एकदम से नॉर्मल था, तो वो जो है अगर ऐसा क्वेश्चन था तो रिगले फोर्सेप उसका आंसर रहेगा, जो हमने अच्छे से पूरा डायग्रामेटिक हमने हर चीज को पढ़ा था। बिल्कुल इसके मेरे पास मैसेज आया सर एकदम हूबहू क्वेश्चन आया था, हूबहू डायग्राम है वो देखने को मिला था बिल्कुल। तो और एक है किलेंड, किलेंड में देखो मैंने हम अच्छे से इसको डील करते हैं ट्रिक के साथ कि कील की तरह बाहर निकले होते हैं, अरे कील की तरह बाहर निकला हुआ किलेंड फोर्सेप होता है। याद करो उन लम्हों को जो मैं ऐसी चीजें बोलता रहता हूँ। ये जो है ना डायरेक्ट एग्जाम्पल आपके माथे में पहुंच जाना चाहिए, अनकॉन्शियस माइंड में चला जाना चाहिए बिल्कुल। तो ये जो कील के समान है बाहर निकला हुआ किलेंड फोर्सेप होता है, तो इसको हमने अच्छे से डील कर रखा है। उसके अलावा ये जो बहुत ही बड़ा क्वेश्चन, बहुत ही बड़ा क्वेश्चन PGF2 alpha carboprost. यहाँ देखिए पूरे पैनल में हमने अच्छे से हर चीज को लिखा था। जब हमने पढ़ा था ऑक्सीटोकिक्स मेडिको, जब हमने पढ़ा था मेडिकेशंस ऑक्सीटोकिक्स, जिसमें मैंने बताया था प्रोस्टाग्लैंडिन जो है ये तीन अलग अलग होते हैं, PGE1, PGE2, PGF2 alpha. एक हमने वहां पर डील किया था PGI2 prostacyclin, ठीक है।
तो उसमें हमने स्पेशल हर चीज में देखिएगा पीजीई वन मीजोप्रोस्टॉल जो हमने अच्छे से लिखा था वो हमने लिखा कि अबॉर्शन के लिए स्पेशली काम आता है। पीजीई टू डीनोप्रोस्टोन जो प्री टर्म लेबर में काम आता है, और कार्बोप्रोस्ट जो हमारा क्वेश्चन बना था कार्बोप्रोस्ट, ये कार्बोप्रोस्ट पीपीएच को मैनेज करने के लिए आता है। बिल्कुल यहाँ पर प्राइमरली फंक्शन, यहाँ पर बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन था जो हमारे आ, आ, जो स्टूडेंट्स उसके अंदर देखने मिला, सर अबॉर्शन भी ऑप्शन में था। बिल्कुल अबॉर्शन ऑप्शन था, लेकिन अबॉर्शन के लिए हमने यहाँ पर देखिए ना पूरा अच्छे से लिखा था मिसोप्रोस्टोल सबसे बेस्ट ड्रग होती, तो पीपीएच को प्रिवेंट, पीपीएच को मैनेज करने के लिए हम यूज लेंगे कार्बोप्रोस्ट। तो कार्बोप्रोस्ट जो है, कार्बोप्रोस्ट डायग्राम में था, कार्बोप्रोस्ट क्या होता है, तो कार्बोप्रोस्ट जो कि पीपीएच को मैनेज करने के लिए, पीपीएच के ट्रीटमेंट के लिए हम यूज में लेते हैं। तो इस प्रकार से आपका विश्वास और इतना हमारे ऊपर प्यार और आपका इतना सपोर्ट, जिसके कारण से हम मोटिवेट होते हैं, और आप जिस विश्वास के साथ हमारे साथ जुड़ते हो बिल्कुल हम उस विश्वास पर खरा उतरते हैं। तो ये जो शॉर्ट है ये आपको ये बता रहा है कि ओबीजी के अंदर जो MD SIR ने हमारे सवा शेर सवा सैन्य बनाने की जो कोशिश की है उस कोशिश पर खरा उतरा हूं, है ना। तो मैंने मेरी भरपूर कोशिश की थी और वो कोशिश आपके सामने रिजल्ट लेकर आई है, और उम्मीद है कि यही कोशिश जो है वो हम अब लेकर आ रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, तो आपके लिए हर दिन एक क्लास मेंस एग्जाम में सेलेक्ट होने के लिए। तो बिल्कुल मेरे साथ जुड़िएगा जिससे मैं आपको डील कर सकूं सीनियर बेस्ट क्वेश्चंस और ऐसे क्वेश्चंस जो आपके गवर्नमेंट जॉब पाने में बहुत ही वहां पर गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। बिल्कुल, तो जो पढ़ाया वही आया और MD SIR ने बनाया आपको सवा से सवा सैन्य। तो बिल्कुल मिलेंगे न्यू सेशन के साथ। Thank you so much.